Snapchat login problem, Snapchat something went wrong, please try again, support code and problem. How to fix Snapchat not opening and facing this problem, something went wrong, please try again later. तो दोस्तों यहाँ पे सपोर्ट कोड की भी प्रॉब्लम आपको देखने को मिल रही। तो इस प्रॉब्लम को कैसे सोल्व करना है आज की इस वीडियो में हम आपको डिटेल्स में जानकारी देने वाले हैं। दोस्तों वीडियो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है, तो इस वीडियो को कंप्लीट फुल वॉच कर लेना है। आपका स्नैपचैट है फुल्ली तरीके से लॉगिन हो जाएगा, आपको कोई भी दिक्कत है, कोई भी प्रॉब्लम है, बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलेगा। जी हाँ मेरे भाई लोग, सो आइए जानते हैं ये प्रॉब्लम क्यों आती है और इसे परमानेंटली के लिए सोल्व कैसे करना है। बट उससे पहले आपको सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, आपको आना है दोस्तों सबसे पहले अपने मोबाइल पे। आने के बाद आपके सामने इस प्रकार का दोस्तों यहाँ पे इंटरफेस आएगा, जो आपका स्नैपचैट है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। अब एक्चुअली क्या होता है, कहीं बंदे लोग क्या करते हैं, स्नैपचैट को डिलीट कर देते हैं मोबाइल फ़ोन को रीसेट करने के चक्कर में, या फिर बोल सकते हैं स्नैपचैट से अपने अकाउंट को लॉग आउट कर देते हैं। लॉग आउट करने के बाद में दोबारा फिर से अपने उसी अकाउंट को लॉगिन करने के लिए जाते हैं, वो दोस्तों यहाँ पे ऑटोमेटिकली लॉगिन होता ही नहीं है। एंड दोस्तों यहाँ पे लॉगिन करने के टाइम पे आप लोग मोबाइल नंबर डालते हो, जीमेल आईडी डालते हो और पासवर्ड डालते हो, आपको समथिंग वेंट रॉन्ग की प्रॉब्लम है आपको देखने को मिल जाती है, एरर कोड भी आ जाता है। तो ऐसे में आपको सबसे पहले फर्स्ट ऑल आपको आना है अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पे। आप प्रॉब्लम को सोल्व करने के लिए सबसे पहले आपको अपनी फ़ोन की सेटिंग को ओपन करना है। आप जैसे ही अपने फ़ोन की सेटिंग को ओपन करते हो, आपके सामने एक और न्यू पेज ओपन हो गया, जिससे कि दोस्तों यहाँ पे हम लोग बोल सकते हैं आप लोग इस फ्रंट आउट पे आ जाओगे। आने के बाद भी नीचे की साइड में जाना है एंड कहीं भाई लोगों का मोबाइल फ़ोन जैसे कि सैमसंग का हो गया, वीवो का हो गया, रेडमी का हो गया, रियलमी का हो गया, इन्फिनिक्स का हो गया, ओप्पो का हो गया या फिर आईओएस का हो गया, कहीं सारी ऐसी डिवाइस हैं जिसमें दोस्तों तरह तरह की सेटिंग होती है। लेकिन आपको एक सेटिंग याद रखना है, आपको ऐप सेटिंग पे जाना है, ऐप मैनेजर पे जाना है, आपके फ़ोन में सारे एप्लीकेशन हैं वो आपको देखने को मिल जाएंगे आपके एप्लीकेशन आपके मोबाइल फ़ोन की सेटिंग में। एंड यहाँ पे आपको नीचे की साइड में फिर आपको चले जाना है। जाने के बाद में आपको यहाँ से स्नैपचैट को ढूंढना है, इसके ऊपर क्लिक करना है एंड आप लोग इस प्रकार का इंटरफेस एक आपको देखने को मिलेगा। यहाँ से फोर्स स्टॉप करना है, स्टोरेज पे जाना है, यहाँ से क्लियर ऑल डाटा कर देना है। इससे दोस्तों क्लियर ऑल डाटा करने से क्या होगा, आपको इसको गाइस यहाँ पे डिलीट कर देना है, इसका जो चैट है डिलीट करना है एंड यहाँ से क्लियर कैच करना है। अगर आप लोग डिलीट करना चाहते हो तभी आपको डिलीट करना है, वैसे कोई ज़बरदस्ती नहीं है, आपको एक नॉर्मली है। इसको दोस्तों क्लियर ऑल डाटा कर देना आप अपने हिसाब से, ओके। उसके बाद में क्लियर कैच करना है एंड थोड़ा वापस आना है, क्लियर कैच जरूर करना है। इतना करने के बाद यहाँ से कट मारना है अब जैसे ही दोस्तों यहाँ पे आप लोग यहाँ से आते हो अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पे आपको प्ले स्टोर ओपन करना है एंड आपको स्नैपचैट को सर्च बार से सर्च कर लेना। स्नैपचैट को सर्च करने के बाद में आपको देखना है जो आपका दोस्तों स्नैपचैट एप्लीकेशन हो गया, ये न्यू लेटेस्ट वर्जन है या फिर आप लोग ओल्ड वर्जन ही यूज कर रहे हो। यदि दोस्तों आप लोग एक ओल्ड वर्जन यूज कर रहे हो, आप लोग सबसे पहले गाइस यहाँ पे स्नैपचैट को अपडेट करना है प्ले स्टोर से सक्सेसफुली। अपडेट करने के बाद में आपका यहाँ पे भी काम है कंप्लीट हो जाएगा। फिर आपको यहाँ पे जैसे लिखा हुआ है बेटा प्रोग्राम इज फुल, आपको अपनी डिवाइस में देखना है ये दोस्तों आपके डिवाइस में यहाँ पे फुल है या फिर नहीं है। अगर नहीं होगा तो यहाँ पे एक ज्वाइनिंग का एक ऑप्शन आएगा जिसमें आपको ज्वाइन हो जाना है। ज्वाइन होने के बाद में आपका सारा काम कंप्लीट हो चुका है। फिर आपको लास्ट में दोस्तों यहाँ पे स्नैपचैट को ओपन करना है। आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आएगा, लॉगिन वाले बटन पे क्लिक करना है। अब दोस्तों मैं सिक्योरिटी के लिए थोड़ा ब्लर करना चाहता हूँ। अब जैसा कि दोस्तों आप लोग देख सकते हो मैंने नंबर पासवर्ड डालने के बाद ऑप्शन पे क्लिक किया, फुल्ली तरीके से हमारा अकाउंट है लॉगिन हो चुका है। सो दोस्तों यहाँ पे आप लोग जैसा कि यहाँ पे देख ही सकते हो एंड हमारा अकाउंट है फुल्ली तरीके से चालू हो चुका है। अब आप लोग समझ ही चुके होंगे। बाकी उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया हो। वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना है। मिलते हैं किसी न्यू इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच. जय हिंद, जय भारत।
मार साले का खोपड़ी तोड़।